Hey everybody, welcome back to Learn to Compete. My name is Hardev Singh Thakur और आज हम करने वाले हैं एडम स्मिथ की थ्योरी ऑफ development. बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, क्लासिकल थ्योरी है, हमें पता है, लेकिन इन्होंने जो development से रिलेटेड बातें कही हैं उन्हें ही हम development की थ्योरी मान के चलते हैं। ठीक है, तो इसके बारे में आज पढ़ेंगे। वो छोटी सी वीडियो रहने वाली है क्योंकि छोटी सी थ्योरी है ये। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए, एडम स्मिथ की एक बुक है जो बहुत पॉपुलर है, जिसके बारे में आप सब जानते हैं, An Inquiry into the Nature and Cause of the Wealth of Nation, जो सतारह सौ छिहत्तर में आई थी। बहुत फेमस बुक है, ओके, जिसमें उन्होंने इकोनॉमिक development की बात करी। तो इसी बुक में इन्होंने development की बात करी थी, उसी में से हमने कुछ चीज़ें उठाई हैं जिसे हम कहते हैं थ्योरी ऑफ development, ओके, या development करने के लिए किसी कंट्री को क्या करना चाहिए। अब इन्होंने development के लिए तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई थी। ठीक है, सबसे पहली चीज़ है नेचुरल लॉ, यानी कि एडम स्मिथ का मानना था कि हर पर्सन को वही चीज़ करनी चाहिए, वही काम करना चाहिए जिसमें उसका इंटरेस्ट है। ठीक है, गवर्नमेंट की कोई इंटरवेंशन नहीं होनी चाहिए। जो पर्सन जो करना चाहता है अगर वही करेगा, अपने इंटरेस्ट वाली चीज़ करेगा तो उसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी। ठीक है, अगर वो अपनी इच्छा से, अपनी मर्जी का काम कर रहा है। ठीक है, तो Adam Smith believed in the doctrine of natural law in economic affair. He regarded every person as the best जज of his self interest who should be left to pursue to his own advantage. यानी कि हर पर्सन को अपना इंटरेस्ट पता है, उन्हें काम करने देना चाहिए जो वो करना चाहते हैं। तो इनका कहना था मार्केट में कोई भी चीज़ बन रही है वो इसलिए बन रही है क्योंकि जो पर्सन उसे बना रहा है वो उसे बनाना चाहता था और जो पर्सन उसे खरीद रहा है उसको वो ज़रूरत थी। तो इन्होंने साथ ही साथ कहा था कि इकोनॉमी में लेयर फेयर का हमें यूज़ करना चाहिए, यानी गवर्नमेंट की कोई इंटरवेंशन नहीं होनी चाहिए, मार्केट को उसी के हाल पे छोड़ देना चाहिए। मार्केट में इनविजिबल हैंड होता है जो उसे ऑटोमेटिकली इक्विलिब्रियम की तरफ ले जाता है। तो एडम स्मिथ का मानना था कि गवर्नमेंट को कोई इंटरवेंशन नहीं करनी चाहिए, गवर्नमेंट को मार्केट को अपने हाल पे छोड़ देना चाहिए, मार्केट अपने आप इक्विलिब्रियम पे आ जाएगी, क्योंकि जो प्रोड्यूसर हैं वो वही चीज़ प्रोड्यूस करेंगे जिसकी मार्केट में डिमांड है, तो ऑटोमेटिकली डिमांड सप्लाई के इक्वल हो जाएगी। और इनविजिबल हैंड एक मार्केट में होता है जो डिमांड और सप्लाई को ऑटोमेटिकली इक्वल कर देता है। और अगर आप मार्केट को अपने हाल पे छोड़ देंगे तो वो मार्केट जो है परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट होगी। ठीक है, तो यहाँ से हमें क्या पता लगता है? यहाँ से हमें पता लगता है, एक तो एडम स्मिथ गवर्नमेंट इंटरवेंशन की बात कहते थे कि गवर्नमेंट को इंटरवेंशन नहीं करना चाहिए। दूसरा हमें यहाँ से पता लगता है कि एडम स्मिथ का मानना था कि परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट होती है। ठीक है, अगर आप मार्केट को अपने हाल पे छोड़ देंगे तो मार्केट में परफेक्ट कंपटीशन होगा। और तीसरी चीज़ उन्होंने कही थी, मार्केट में एक इनविजिबल हैंड होता है जो ऑटोमेटिकली मार्केट को इक्विलिब्रियम पे ले आता है। तो यही बात होगी सबसे पहले कि development के लिए सबसे पहली कंडीशन ये है कि गवर्नमेंट कोई इंटरवेंशन ना करे। अगर मार्केट अपने हाल पे आप छोड़ देंगे तो मार्केट में परफेक्ट कंपटीशन होगा, और परफेक्ट कंपटीशन जब होता है तो हर प्रोड्यूसर जो है अपना बेस्ट करने की सोचता है। ठीक है, और मार्केट जो है ऑटोमेटिकली इक्विलिब्रियम पे रहेगी।
अब नेक्स्ट चीज आती है डिवीजन ऑफ लेबर। देखिए एडम स्मिथ का कहना था कि जो डेवलपिंग कंट्री है वो इसीलिए पीछे रह गई हैं, या कह लीजिए अंडर डेवलप्ड कंट्री है वो डेवलप्ड कंट्री से इसलिए पीछे रह गई हैं क्योंकि उन्होंने ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट जो है वो एग्रीकल्चर में करी है। वो एग्रीकल्चर पे ज़्यादा फोकस रखते हैं एज़ कंपेयर टू इंडस्ट्री, लेकिन जो इंडस्ट्री है वो इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल देती है, इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल देती है, जबकि एग्रीकल्चर जो है वो डिक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल देता है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें पता है हमारे पास लैंड जो है वो फिक्स अमाउंट में है, ठीक है। अब लैंड अगर फिक्स अमाउंट में है तो आप कितना ज़्यादा कोई और फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ा लीजिए, उससे एक टाइम पे आपको डिक्रीजिंग रिटर्न मिलना शुरू हो जाएगा। आई होप आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ा हुआ है। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन के बारे में आप जानते हैं कि अगर आप एक फिक्स फैक्टर को कांस्टेंट रख के अगर अनदर फैक्टर को इंक्रीज करते जाएंगे तो एक बार आपका प्रोडक्शन इंक्रीज होगा, उसके बाद डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। लेकिन एडम स्मिथ का कहना था इंडस्ट्री के केस में ऐसा नहीं होता। ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि इंडस्ट्री के केस में आप लेबर का डिवीजन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई एक लेबर आपने किसी प्रोडक्शन में लगाई हुई है तो एक लेबर कटिंग का काम कर सकती है, अगर हम टेक्सटाइल की बात करें, एक लेबर प्रिंटिंग का काम कर सकती है, ठीक है, एक लेबर पैकिंग का काम कर सकती है। तो इससे क्या होता है, डिवीजन ऑफ लेबर करने से लेबर की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, रिटर्न जो है वो बढ़ जाता है, यानी इंक्रीजिंग रिटर्न आना शुरू हो जाता है। ओके, तो एडम स्मिथ का कहना था कि हमें एग्रीकल्चर के कंपैरिजन में इंडस्ट्री पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि इंडस्ट्री में आप डिवीजन ऑफ लेबर कर सकते हैं। और दूसरी बात ये भी है कि डिवीजन ऑफ लेबर आप एक तो कर सकते हैं, और दूसरा इंडस्ट्री जो है वो आपको इंक्रीजिंग रिटर्न देती है इस डिवीजन ऑफ लेबर की वजह से। ये रिटर्न आपको एग्रीकल्चर में क्यों नहीं मिलता? क्योंकि एग्रीकल्चर में एक फैक्टर जो है वो फिक्स है, यानी लैंड जो है वो फिक्स है, आप लैंड को इंक्रीज नहीं कर सकते, ठीक है। तो डिवीजन ऑफ लेबर पे एडम स्मिथ ने सबसे ज़्यादा फोकस किया था। सो सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है डिवीजन ऑफ लेबर। अगर किसी कंट्री को डेवलप करना है तो उसे लेबर को डिवाइड करने की जरूरत है। तो यहाँ ये क्या कह रहा है, one of the Smith most important contribution was to introduce into the economics the notion of increasing return. सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जो स्मिथ का था वो था इकोनॉमिक्स में इंक्रीजिंग रिटर्न वाले कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस करना based on the division of labour. Division of labour पे बेस्ड इंक्रीजिंग रिटर्न वाले कंसेप्ट को एडम स्मिथ लेके आए थे। इनका ये भी मानना था कि poor developing country tend to specialize in diminishing return activity. जो पुअर डेवलपिंग कंट्री है वो डिमिनिशिंग रिटर्न एक्टिविटी पे ज़्यादा ध्यान देती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने एग्रीकल्चर की बात की, while the rich developed country tend to specialize in increasing return activity. जो रिच और डेवलप्ड कंट्री है वो इंक्रीजिंग रिटर्न एक्टिविटी की तरफ ज़्यादा ध्यान देती है। And this is one of the basic explanation of the rich country poor country divide in the world economy. और यही सबसे बड़ा रीजन है कि हमारे दुनिया में, वर्ल्ड में रिच कंट्री और पुअर कंट्री का डिवाइड बढ़ा हुआ है, इतना ज़्यादा डिवीजन है। अब एडम स्मिथ ने कहा कि डिवीजन ऑफ लेबर की वजह से जो लेबर की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है उसके तीन कारण हैं।
पहला कारण था इंक्रीज इन डेक्सटेरिटी, यानी आपकी निपुणता बढ़ती है, आप बहुत निपुण होते चलते हैं उस काम में जो आप कर रहे हैं, ठीक है। अगर लेबर डिवाइडेड है, मान लीजिए एक लेबर सिर्फ कटिंग का काम कर रही है तो वो उस कटिंग के काम में बहुत परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो डिवीजन ऑफ लेबर की वजह से एक तो निपुण होते जाते हैं, इंक्रीज इन डेक्सटेरिटी हम जिसे कह रहे हैं, इसे ही हम कहते हैं what we say learning by doing, जिसे आप लर्निंग बाय डूइंग ही कहते हैं। जो पर्सन एक कटिंग का काम कर रहा है, अगर वो कॉन्टिन्यूसली कटिंग का काम करता जाएगा तो वो उसमें परफेक्ट हो जाएगा, उसका कॉम्पिटिशन करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है, रिटर्न इंक्रीज होता है। सेकंड रीजन है सेविंग इन टाइम। अगर कोई पर्सन एक ही काम को बार बार करता है तो वो उस काम को करने में कुशल हो जाता है, निपुण हो जाता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, टाइम सेव हो जाता है। इसीलिए ये भी रीजन है कि इंक्रीजिंग रिटर्न आता है। इंक्रीजिंग रिटर्न कैसे, पहले एक घंटे में अगर वो दस कपड़े कट कर रहा था तो हो सकता है कि अगर वो टाइम के साथ परफेक्ट हो जाएगा तो एक घंटे में ट्वेंटी कटिंग वो करके आपको दे सकता है। तो इसी वजह से कहते हैं कि सेविंग ऑफ टाइम हो जाता है। तीसरा है invention of great number of machine. अगर कोई पर्सन किसी एक काम में परफेक्ट है तो वो हेल्प कर सकता है उसी काम से रिलेटेड किसी मशीन की इन्वेंशन में। तो अगर डिवीजन ऑफ लेबर होता है तो उससे एक तो निपुणता बढ़ती है कि आपके जो पर्सन एक काम को बार बार कर रहा है वो उसमें निपुण हो जाएगा, उससे टाइम की बचत भी होगी और डिवीजन ऑफ लेबर की वजह से नई नई मशीनों का इन्वेंशन भी हो सकता है। तो इस तरीके से डिवीजन ऑफ लेबर की वजह से इंक्रीज रिटर्न आता है। तो एडम स्मिथ का कहना था कि हमें इंडस्ट्री में डिवीजन ऑफ लेबर करना चाहिए और डिवीजन ऑफ लेबर करके आप इंक्रीजिंग रिटर्न हासिल कर सकते हैं और कंट्री ग्रो कर सकती है, ठीक है। अब एडम स्मिथ ने कहा डिवीजन ऑफ लेबर करने के लिए दो कंडीशन, ठीक है। पहली कंडीशन ये है कि आपके पास मार्केट होनी चाहिए, ठीक है। आप स्पेशलाइज क्यों होना चाहेंगे? स्पेशलाइज तभी होना चाहेंगे जब आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं उसकी मार्केट हो बहुत बड़ी मात्रा में। अगर किसी प्रोडक्ट की मार्केट ही नहीं है तो आपको स्पेशलाइजेशन हासिल करने का कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि आपका प्रोडक्ट उतना ज़्यादा बिक नहीं पाएगा। चाहे आपको एक तरह से एज भी मिल गया है कि आप जो है सस्ती कोई चीज़ बना पा रहे हैं और कॉम्पिटिटर के कंपैरिजन में, लेकिन उसका फ़ायदा क्या अगर आपके पास मार्केट अवेलेबल नहीं है। तो यही उनका कहना था। According to Smith the division of labour depend on the extent of market. Division of labour depend करता है कि आपके पास मार्केट कितनी है। Smith use the example of production of pin. Smith ने पिन के प्रोडक्शन का एग्जाम्पल लिया था। उन्होंने कहा था there is no point in installing sophisticated machinery to deal with different process of pin production. इसका कोई मतलब नहीं है कि आप एडवांस मशीनरी स्टैब्लिश कर रहे हो पिन के प्रोडक्शन में if the market for pin is very small. अगर पिन की मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा स्मॉल है। It is often only economical to use cost saving machinery if the market is large. हमें कॉस्ट सेविंग मशीनरी लगा के तभी फायदा है जब मार्केट लार्ज है। तो मैंने आपको बताया कि डिवीजन ऑफ लेबर करने के लिए उसने कंडीशन रखी थी, एक तो आपके पास मार्केट होनी चाहिए, ठीक है, और दूसरा डिवीजन ऑफ लेबर आप तभी कर सकते हैं जब आपके पास कैपिटल अक्यूमुलेशन होगा। यानी एडम स्मिथ का कहना था कि अगर आपको डिवीजन ऑफ लेबर करना है, पहले आपके पास कैपिटल तो होनी चाहिए प्रोडक्शन करने के लिए, यानी मशीनरी तो होनी चाहिए। अब कटिंग की मशीनरी का आप यूज़ कर रहे हैं, पैकेजिंग की यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए मशीनरी भी होनी चाहिए, यानी लेबर का डिवीजन तभी हो सकता है जब आपके पास कैपिटल हो। तो Smith however emphasize that capital accumulation must precede, capital accumulation पहले होना चाहिए the introduction of division of labour, यानी डिवीजन ऑफ लेबर से पहले क्या होगा, कैपिटल अक्यूमुलेशन होगा। Like the modern economy, Smith regarded capital accumulation as a necessary condition for the economic development. और स्मिथ ने कहा था कैपिटल एक्यूमुलेशन नेसेसरी कंडीशन है इकोनॉमिक development के लिए। अगर किसी इकोनॉमी को डेवलप करना है तो उन्हें कैपिटल एक्यूमुलेट करने की जरूरत है। So the problem of economic development was largely the ability of people to save more. Economic development की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि आप सेव ज़्यादा करिए और उस सेविंग को इन्वेस्ट ज़्यादा करिए, ठीक है। और रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट क्योंकि किस पर डिपेंड करता है, रेट ऑफ सेविंग पे। और एडम स्मिथ ने कहा था सेविंग जो है वो फुली इन्वेस्ट हो जाएगी, यानी जितनी इकोनॉमी में सेविंग हो रही है वो सारी की सारी इन्वेस्ट हो रही है। और हमें पता है सेविंग अगर इन्वेस्टमेंट के इक्वल होगी तभी तो एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के इक्वल होगी, क्योंकि एग्रीगेट डिमांड क्या होती है, कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट, और एग्रीगेट सप्लाई क्या होती है, कंजम्पशन प्लस सेविंग। तो जब इन्वेस्टमेंट सेविंग के इक्वल होगी तभी एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के इक्वल होगी और तभी इक्विलिब्रियम होगा। तो यही एडम स्मिथ का कहना था कि सेविंग जो है वो पूरी की पूरी इन्वेस्ट होनी चाहिए। But almost all saving resulting from capital investment और the renting land, तो only capitalist and landlord were held to capital of saving. और इनका ये भी कहना था कि ये जो सेविंग है वो सारी कैपिटल इन्वेस्टमेंट से आएगी। तो सेविंग कौन कर रहे हैं, कैपिटलिस्ट कर रहे हैं और लैंडलॉर्ड कर रहे हैं, ठीक है। The labouring class were considered to be incapable of saving, जो लेबर है इकोनॉमी में वो सेविंग नहीं कर सकती। यही चीज़ हम आयरन लॉ ऑफ वेजेस में पढ़ते हैं। आयरन लॉ ऑफ वेजेस क्या कहता है कि आपकी जो लेबर है उसके वेजेस जो है वो सबसिस्टेंस वेजेस तक रहते हैं, यानी इतने रहते हैं कि वो अपना सिर्फ गुजारा कर सकें। जैसे ही सबसिस्टेंस वेजेस से वेजेस इंक्रीज हो गए, अगर आप वेजेस को इंक्रीज कर देंगे तो लेबर की सप्लाई इंक्रीज हो जाएगी, और सप्लाई इंक्रीज होने से क्या होगा, वेजेस वापस से कम हो जाएंगे, ठीक है। तो लेबर क्लास की जो वेजेस हैं वो हमेशा सबसिस्टेंस रहते हैं, इतने रहते हैं कि वो अपना गुजारा कर सकें। अगर वो सिर्फ गुजारा करेंगे तो वो सेविंग नहीं कर पाएंगे, और अगर वो सेविंग नहीं कर पाएंगे तो इकोनॉमी में फिर सेविंग कौन करेगा। तो एडम स्मिथ का कहना था कि इकोनॉमी में सेविंग जो करते हैं वो कैपिटलिस्ट करते हैं या तो, या फिर लैंडलॉर्ड करते हैं जिन्होंने ज़मीनें रख दी हुई हैं एग्रीकल्चर के लिए। तो कैपिटलिस्ट और लैंडलॉर्ड ये दो लोग जो हैं वो सेविंग करेंगे, लेबर क्लास जो है सेविंग नहीं करती है। तो अभी तक आपको क्या पता लगा? अभी आप तक हमें पता लगा कि एक तो नेचुरल लॉ को एडम स्मिथ फॉलो करते थे। एडम स्मिथ कहते थे कि जो पर्सन जिस काम में इंटरेस्टेड है उसको वही काम करने देना चाहिए। अगर जो पर्सन जिस काम में इंटरेस्टेड है वो उसी काम को करेगा तो इससे प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, और प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी तो प्रॉफिट इंक्रीज होगा, और प्रॉफिट इंक्रीज होगा तो कैपिटलिस्ट और लैंडलॉर्ड क्या करेंगे, सेविंग अपनी इंक्रीज कर सकते हैं, और सेविंग होगी तो इन्वेस्टमेंट होगी, और इन्वेस्टमेंट होने से क्या होगा, कैपिटल हमारी ज़्यादा एक्यूमुलेट होगी, ठीक है। यही मैंने आपको बात की, कैपिटल एक्यूमुलेशन होगा। और अगर कैपिटल इंक्रीज होगी तो कैपिटल इंक्रीज होने से डिवीजन ऑफ लेबर कर सकते हैं, और डिवीजन ऑफ लेबर का क्या फ़ायदा होगा कि उससे आपकी प्रोडक्टिविटी और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। और प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होने से क्या होगा, आपकी कंट्री ज़्यादा प्रॉस्पर होगी, और प्रॉस्पर होगी तो पॉपुलेशन आपकी कंट्री की इंक्रीज होगी, क्योंकि इनकम बढ़ेगी। अब आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है तो आपकी इनकम बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी तो आप ज़्यादा प्रॉस्पर होंगे, और प्रॉस्पर कंट्री में ही पॉपुलेशन इंक्रीज हो सकती है। तो इन्होंने कहा था कि इस तरीके से ये सर्कल चलेगा। कैपिटल एक्यूमुलेशन से आप लेबर का डिवीजन कर सकते हैं और डिवीजन ऑफ लेबर से दोबारा आप कैपिटल एक्यूमुलेशन इंक्रीज कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये सर्कल चलता रहता है। ये प्रॉस्पेरिटी की स्टेज है, ठीक है। इस तरीके से कोई कंट्री डेवलपमेंट कर सकती है अगर वो नेचुरल लॉ को फॉलो करे। नेचुरल लॉ को फॉलो करेंगे तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ने से प्रॉफिट बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ने से ज़्यादा सेविंग होगी और इन्वेस्टमेंट इंक्रीज कर सकते हैं। कौन? Capitalist and landlord. तो वो इन्वेस्टमेंट इंक्रीज करेंगे तो कैपिटल एक्यूमुलेशन होगा, और कैपिटल एक्यूमुलेशन होगा तो लेबर डिवीजन हो सकता है, और लेबर जब डिवाइडेड हो जाएगी तो प्रोडक्टिविटी और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। और प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होने का क्या फ़ायदा है कि आप और ज़्यादा कैपिटल एक्यूमुलेशन कर सकते हैं और साथ ही साथ आपकी इनकम इंक्रीज होगी। इनकम इंक्रीज होने से आपकी इकोनॉमी में प्रॉस्पेरिटी आएगी, इकोनॉमी की पॉपुलेशन इंक्रीज होगी, तो इस तरह आपकी इकोनॉमी ग्रोथ की तरफ जा सकती है, ठीक है। अब एक और चीज़ यहाँ पे फोकस रखिए, तो आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं कि सर क्या एग्रीकल्चर की तरफ एडम स्मिथ ने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, एडम स्मिथ ने सिर्फ ये कहा कि इंडस्ट्री की तरफ ध्यान दीजिए, एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट नहीं है। जी नहीं, एडम स्मिथ ने कहा था एग्रीकल्चर भी इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर कैसे इंपॉर्टेंट है? एडम स्मिथ का कहना था even though industry offer more scope for the division of labour, यद्यपि ऐसा है कि इंडस्ट्री डिवीजन ऑफ लेबर के लिए ज़्यादा स्कोप देती है, but it would be difficult for industry to develop at all without an agriculture surplus. पर इंडस्ट्री डेवलप नहीं कर सकती अगर एग्रीकल्चर सरप्लस नहीं होगा। इसका क्या मतलब है कि अगर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन ज़्यादा होगी तो उस प्रोडक्शन से क्या होगा, लोगों के पास ज़्यादा पैसा आएगा, जो फार्मर्स वगैरह हैं उनके पास पैसा ज़्यादा आएगा। अगर उनके पास पैसा आएगा तो वो क्या करते हैं कि इंडस्ट्री का जो आउटपुट है उसकी डिमांड करते हैं, है ना। इंडस्ट्री जो प्रोडक्ट बना रही है उसकी डिमांड कौन करेगा, उसकी डिमांड यही लोग करेंगे। तो एग्रीकल्चर सरप्लस से पैसा ज़्यादा आता है फार्मर के पास, तो ज़्यादा पैसा आएगा तो ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी, और ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी तभी तो इंडस्ट्री का आउटपुट बढ़ेगा, ठीक है। तो यही इनका कहना है, it would be difficult for industry to develop at all without agriculture surplus. Agriculture surplus के बाद इंडस्ट्री डेवलप नहीं कर सकती एग्रीकल्चर सरप्लस के बिना। Smith recognise that an agriculture surplus is necessary to support an industrial population. अगर आपको इंडस्ट्रियल पॉपुलेशन को सपोर्ट करना है तो एग्रीकल्चर सरप्लस जरूरी है। And labour release by improve productivity in agriculture can be use for production of नॉन एग्रीकल्चर गुड्स। और इसके साथ साथ अगर एग्रीकल्चर में प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी तो जो एक्स्ट्रा लेबर लगी हुई है एग्रीकल्चर में, जिसे हम डिस्गाइज अनएम्प्लॉयड कहते हैं, तो वो लेबर नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटी में आ सकती है, नॉन एग्रीकल्चर की प्रोडक्शन में आ सकती है। तो इंडस्ट्री को एक तरह से सप्लाई में हेल्प मिल रही है क्योंकि लेबर मिल रही है उधर से, दूसरी तरफ डिमांड में हेल्प मिल रही है क्योंकि अगर एग्रीकल्चर फार्मर के पास ज़्यादा पैसा होगा, सरप्लस होगा, तो उनके पास पैसा ज़्यादा आएगा, पैसा ज़्यादा आएगा, वो डिमांड करेंगे इंडस्ट्री के आउटपुट की। तो सप्लाई में भी हेल्प कर रहा है एग्रीकल्चर, कैसे? अपनी तरफ से लेबर प्रोवाइड करा के, और डिमांड में भी हेल्प कर रहा है इंडस्ट्री को, ठीक है। So agriculture is certainly important for industrialization from the supply side. Supply side से तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो क्या कर रहा है, लेबर सप्लाई कर रहा है। On the demand side it is the agriculture surplus that give rise to the demand for other good. और डिमांड साइड की अगर हम बात करें तो एग्रीकल्चर सरप्लस ही है जो अदर गुड्स की डिमांड को इंक्रीज करता है, which can be purchase with the excess supply of agriculture good. और जो इंडस्ट्री की गुड्स हैं वो excess supply of agriculture goods से ही आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से पता लगता है कि एडम स्मिथ ने एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री दोनों पे ध्यान दिया था। बस उनका ये कहना था कि अगर आपको डिवीजन ऑफ लेबर करना है तो इंडस्ट्री की तरफ ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि इंडस्ट्री ही है जो ज़्यादा प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर सकती है, ठीक है। एग्रीकल्चर का क्या है कि एग्रीकल्चर में एक्सेस लेबर आप लीजिए एग्रीकल्चर से और उस लेबर को आप इंडस्ट्री में लगाइए, क्योंकि इंडस्ट्री जो है हमें इंक्रीजिंग रिटर्न देगी। अगर उस लेबर को आप एग्रीकल्चर में ही डालते गए, एग्रीकल्चर में ही बढ़ाते रहे, तो हमें डिमिनिशिंग रिटर्न मिलेगा, क्योंकि एग्रीकल्चर में लैंड जो है वो फिक्स अमाउंट में है, ठीक है, लैंड फिक्स अमाउंट में है। और अगर आपका एक फैक्टर प्रोडक्शन फिक्स है और दूसरे को आप बढ़ाते जा रहे हैं तो आपकी प्रोडक्टिविटी जो है एक बार बढ़ेगी और फिर डिक्रीज होना शुरू हो जाएगी। तो टोटल प्रोडक्ट आपने पढ़ा हुआ है कि एक बार बढ़ेगा और फिर डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। इसके साथ साथ एडम स्मिथ ने कहा था good must be able to exchange freely between industry and agriculture. Good जो है एग्रीकल्चर इंडस्ट्री के बीच में एक्सचेंज होगी freely, but demand for industrial good can also come from abroad, यानी इंडस्ट्रियल गुड की डिमांड बाहर से भी आ सकती है, फॉरेन से भी आ सकती है। तो स्मिथ ने रिकॉग्नाइज किया था role of export in development process. तो स्मिथ का मानना था कि डेवलपमेंट प्रोसेस में एक्सपोर्ट का भी बहुत ज़्यादा रोल होता है। तो इसमें से आपसे हर पॉइंट से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या स्मिथ ने डिवीजन ऑफ लेबर की बात की थी? ये सब कुछ बात की थी। कहाँ पे बात की थी? इंडस्ट्री में डिवीजन ऑफ लेबर की वो बात करते थे। कैपिटल अक्यूमुलेशन की बात करते थे। तो उनका कहना था कि डिवीजन ऑफ लेबर से पहले कैपिटल अक्यूमुलेशन होना जरूरी है। साथ ही साथ डिवीजन ऑफ लेबर की एक और कंडीशन थी कि आपके पास मार्केट होनी चाहिए, एक्सटेंट ऑफ मार्केट बहुत जरूरी है, उस पर डिपेंड करेगा कि आप डिवीजन ऑफ लेबर कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो डिवीजन ऑफ लेबर दो चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है, एक्सटेंट ऑफ मार्केट और आपका कैपिटल अक्यूमुलेशन, ठीक है। अब डिवीजन ऑफ लेबर से क्या होता है, इंक्रीजिंग रिटर्न आता है। किस वजह से आता है? तीन रीजन से आता है। एक तो डेक्सटेरिटी इंक्रीज हो जाती है, यानी आप निपुण होते चलते हैं जो आप काम करते हैं उसमें। दूसरा टाइम सेव होता है, तीसरा तीसरा नई इनोवेशन होती है उसकी वजह से, नई मशीनरी आ पाती है डिवीजन ऑफ लेबर की वजह से, ठीक है। तो अब हमने यहाँ पे पूरा पढ़ लिया कि कैसे स्मिथ के अकॉर्डिंग डेवलपमेंट इंक्रीज की जा सकती है। अब बात करते हैं स्टैग्नेशन की, आपकी इकोनॉमी स्टैग्नेशन की तरफ कैसे जाएगी।
देखिए, हर एक क्लासिकल इकोनॉमिस्ट जो थे वो पेसिमिस्टिक थे, ठीक है, यानी उनका कहना था कि एक टाइम ऐसा आएगा जब ग्रोथ जो है वो रुक जाएगी। एडम स्मिथ ने भी यही बात की थी कि स्टैग्नेशन आएगा, पर एडम स्मिथ इसे लेके एम्बिगस थे। एम्बिगस का क्या मतलब है कि एडम स्मिथ श्योर नहीं थे कि स्टैग्नेशन आएगा कि नहीं आएगा। उन्होंने देखिए दो बातें कही। पहली हम पढ़ लेते हैं कि स्टैग्नेशन कैसे आएगा। उनका कहना था the process of growth is cumulative. Cumulative मतलब लगातार चलती रहेगी, ठीक है, जैसे हमने बात करी थी पीछे, आपको मैंने बताया ग्रोथ की प्रोसेस जो है लगातार चलता रहेगा, डिवीजन ऑफ लेबर होती रहेगी, कैपिटल एक्यूमुलेशन बढ़ता रहेगा, उससे आप और डिवीजन ऑफ लेबर कर सकते हैं। इस, इस तरीके से प्रोडक्शन प्रोसेस जो है क्यूमुलेटिव है, लगातार चलती रहेगी। Division of labour made possible by accumulation of capital and expansion of market. जो डिवीजन ऑफ लेबर है वो कैसे पॉसिबल हुआ है, एक तो एक्यूमुलेशन ऑफ कैपिटल और दूसरा मार्केट के एक्सपेंशन की वजह से, जिसकी वजह से इंक्रीज होगा national income and output which in turn facilitate saving. और जब आउटपुट बढ़ेगा, इनकम बढ़ेगी, तो उससे सेविंग बढ़ेगी और उससे फर्दर फिर इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी। In this way economic development rise higher and higher. तो इस तरीके से इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है हायर एंड हायर जाती रहेगी। लेकिन धीरे धीरे क्या होगा, the competition for employment reduce wages to subsistence level. धीरे धीरे एम्प्लॉयमेंट के बीच में जो कंपटीशन बढ़ता जाएगा उससे वेजेस डिक्रीज होते चलेंगे, वेजेस जो है वापस सबसिस्टेंस लेवल पर आ जाएंगे। और जो फर्म्स हैं उनके बीच में कंपटीशन जो है या बिजनेसमैन के बीच में जो कंपटीशन जो है उनकी वजह से प्रॉफिट जो है कम होना शुरू हो जाएगा। तो धीरे धीरे क्या होगा, वेजेस कम होने शुरू हो जाएंगे और प्रॉफिट भी कम होना शुरू हो जाएगा क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। Okay, and once profit falls, और एक बार जब प्रॉफिट कम हो गया, इट कंटिन्यू टू फॉल, ये लगातार कम होता रहेगा, इन्वेस्टमेंट जो है डिक्लाइन होती रहेगी। In this way the end result of capitalist is stationary state, और कैपिटलिस्ट जो है उनका एंड होना शुरू हो जाएगा और इकोनॉमी जो है वो स्टेशनरी स्टेट पर पहुंच जाएगी। और जब भी ये सिचुएशन आई तब क्या होगा, कैपिटल एक्यूमुलेशन स्टॉप हो जाएगा, पॉपुलेशन स्टेशनरी हो जाएगी, पॉपुलेशन अब इंक्रीज नहीं होगी, प्रॉफिट मिनिमम पे चला जाएगा, वेजेस जो है सबसिस्टेंस लेवल तक आ जाएंगे, there is no change in per capita income, per capita income change नहीं होगी, प्रोडक्शन चेंज नहीं होगा, and the economy reach the stage of stagnation, और इकोनॉमी जो है स्टैग्नेशन की स्टेट पर पहुंच जाएगी। The stationary stage is dull, declining, life is hard in stationary state for different section of society and miserable in declining state. और इकोनॉमी जो है डिक्लाइनिंग स्टेट की तरफ चली जाएगी, स्टेशनरी स्टेट की तरफ चली जाएगी। तो ये कहना था एडम स्मिथ का। लेकिन इसके साथ साथ एडम स्मिथ ने एक और बात की थी कि अगर आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो न्यू इनोवेशन पर हो रही है, ठीक है, यानी जो मशीनरी आ रही है, न्यू टेक्नोलॉजी की मशीनरी आ रही है, तो आप स्टेगनेशन वाली स्टेट पर नहीं पहुंचेंगे। तो ये भी एडम स्मिथ ने कहा था। लेकिन क्योंकि मोस्ट ऑफ द बुक्स में हम स्टेगनेशन की स्टेज पढ़ते हैं तो हम यही मान के चलेंगे कि एडम स्मिथ ने स्टेगनेशन की बात कही थी और वो स्टेगनेशन का मेन दो रीज़न जो दिए गए थे वो क्या थे, एक तो वेजेस जो है वो सस्टेनेबल लेवल तक आ जाएंगे, वेजेस लगातार डिक्रीज होते चलेंगे, और दूसरा था प्रॉफिट डिक्रीज होता चलेगा क्योंकि कंपटीटर जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो दो मेन रीज़न थे स्टेगनेशन के, एक तो वेजेस सब्सिस्टेंस लेवल पे पहुंच जाएंगे, दूसरा प्रॉफिट बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा।
तो ये थी एडम स्मिथ की development थ्योरी। आई होप आप लोगों को समझ में आई होगी। इस थ्योरी का बहुत बार क्रिटिसिज्म भी हुआ है। क्रिटिसिज्म होने का सबसे पहला रीजन था कि परफेक्ट कंपटीशन की बात करते हैं और इकोनॉमी में परफेक्ट कंपटीशन होना प्रैक्टिकल बात नहीं है। तो परफेक्ट कंपटीशन इकोनॉमी में एग्जिस्ट नहीं करता, जो कि एक गलत बात है। दूसरा, इस बात पे क्रिटिसिज्म हुआ था कि ये लेयर फेयर की पॉलिसी यूज़ कर रहे थे, यानी कि गवर्नमेंट का कोई इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए, जो कि गलत है। गवर्नमेंट का इंटरवेंशन बहुत ज़रूरी है अगर डेवलपमेंट आपने करनी है। तीसरा, इनका क्रिटिसिज्म इस वजह से हुआ था कि इनका मानना था सेविंग कौन कर रहे हैं, एक तो कैपिटलिस्ट कर रहे हैं और लैंडलॉर्ड कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं होता। हमारे इकोनॉमी में सेविंग जो है वो ज़्यादातर हाउस होल्ड से आती हैं, हाउस होल्ड सेविंग करते हैं और कैपिटलिस्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये भी इस बात पे इनका क्रिटिसिज्म हुआ था। तो तीन क्रिटिसिज्म के सबसे बड़े रीजन थे, एक तो ये परफेक्ट कंपटीशन की बात कर रहे हैं जो रियल वर्ल्ड में एग्जिस्ट नहीं करता। दूसरा, लेयर फेयर की बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट के इंटरवेंशन की बात नहीं कर रहे, जो कि गलत है क्योंकि गवर्नमेंट की इंटरवेंशन बहुत जरूरी है अगर किसी इकोनॉमी को डेवलप करना है। तीसरा, ये बात कर रहे हैं कि सेविंग जो है वो कैपिटलिस्ट और लैंडलॉर्ड करते हैं, जबकि गलत है, सेविंग जो है मोस्टली हाउस होल्ड से आती है। तो ये थी एडम स्मिथ की थ्योरी। आई होप आप लोगों को समझ में आई होगी। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है please let us know in the comment section given below. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक बी सेफ, कीप लर्निंग। जय हिंद, धन्यवाद।